दोस्तों, मैं हूं dr musharraf husain और आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल healthy health forever पे। आज हम आपके साथ बात करने वाले हैं बच्चों की एक बहुत ही अहम बीमारी के बारे में। अगर ये बीमारी माँ-बाप मिस कर जाते हैं तो बड़े होकर बच्चों के लिए काफी दिक्कतें हो सकती हैं। मैं बात करूं दोस्तों autism के बारे में, लेकिन autism एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लिए एक एक्सपर्ट की जरूरत होती है और आज हमारे साथ इस बीमारी के बारे में बात करने के लिए, हमारे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ हैं doctor Hema Kapoor Thakral, masters in occupational therapy, जिन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है इवन बैचलर्स में भी और मास्टर्स में भी, और इनका करीब दो दशक का एक्सपीरियंस है ऑक्यूपेशनल थेरेपी का। तो डॉक्टर हेमा, आपका बहुत बहुत स्वागत है आ, मेरे चैनल पे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका डॉक्टर मुशर्रफ।
आपसे हम जानना चाहेंगे इस बीमारी के बारे में कि autism होता क्या है।
आ, मैं बहुत ही आभारी हूँ कि हम आज बात कर रहे हैं इसके बारे में। तो जैसे कि आपने मुझसे पूछा कि autism kya hai, सो सबसे पहली चीज, autism एक स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है। स्पेक्ट्रम से मेरा मतलब है एक से लेके सौ तक आपके बच्चे में अलग अलग तरह के सिम्टम्स या फिर लक्षण देखे जा सकते हैं। आप autism के एक्चुअली लक्षण क्या हैं? ये एक न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है और इसके तीन मुख्य लक्षण हैं, जिसमें सबसे पहला है आपके बच्चे के कम्युनिकेशन में डिले होना।
ओके
कम्युनिकेशन से मेरा मतलब है आपका बच्चा बात नहीं कर रहा है, आपका बच्चा जवाब नहीं दे रहा है, ठीक है। दूसरा लक्षण जो देखा जाता है वो है सोशल इंटरैक्शन। सोशल इंटरैक्शन मतलब आपके बच्चे का आप लोगों से बात करना या फिर अपने एज ग्रुप के जो बच्चे हैं या अपने साथ के जो बच्चे हैं उनके साथ खेलना, आ, बात करना।
ओके हम्म ओके
और तीसरा जो लक्षण पाया जाता है वो है उनके बिहेवियर के बारे में, जिसमें बच्चे तरह-तरह के बिहेवियर, कई बार बहुत रिपीटेटिव बिहेवियर जैसे हैंड फ्लैपिंग, बार-बार अपने हाथों को हिलाना, आ, या फिर कानों पे बार-बार हाथ लगाना, बहुत तेज आवाज होने पे बहुत जोर-जोर से रोने लग जाना।
ओके
तो ये कुछ बिहेवियर के चेंजेस हम देखते हैं autism स्पेक्ट्रम बच्चों में।
आ, अब मैं फिर तो आपसे ये जानना चाहूंगा कि देखिए, अगर ये लक्षण माँ बाप जान भी लेते हैं तो ये कैसे पता करें कि भी किस उम्र से उनको ये लक्षणों को देखना चाहिए और किस उम्र में इस बीमारी का जो है वो पता लगाया जा सकता है? क्या कोई एज से रिलेटेड भी इसका संबंध है या छोटे बड़े बच्चों में ये बीमारी हो सकती है सभी में?
आ, बिल्कुल, धन्यवाद डॉक्टर मुशर्रफ। देखिए, आपने आ, हम बोलते हैं पाँच साल से पहले का समय अर्ली इंटरवेंशन का समय है। अर्ली इंटरवेंशन से मेरा मतलब है जितनी जल्दी हम जान सकें, बच्चे के लक्षण को पहचान सकें, उतनी जल्दी हम उसको बेहतर और एक इंडिपेंडेंट लाइफ दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि माँ-बाप समझें कि क्या लक्षण है। तो जिन लक्षणों के साथ माँ-बाप हमारे पास आते हैं उनमें से कुछ है, मेरा बच्चा मेरी बात नहीं सुनता है, जब अगर उसको आवाज दी जाती है, उसका नाम पुकारा जाता है तो नाम का जवाब नहीं देता है, या मेरा बच्चा अगर मैंने दस बार आवाज दी तो सिर्फ एक बार ही मेरी बात सुनता है।
ओके
मेरा बच्चा कम्युनिकेट नहीं करता है, मुझे आ, माँ माँ मम्मा कह के या पापा कह के नहीं बुलाता है।
ओके।
तो एक और लक्षण है ऑटिस्टिक बच्चों का जहां पर वो माँ बाप को एज अ ऑब्जेक्ट यूज करते हैं कोई भी चीज पाने के लिए।
हम्म।
तो उन्हें पानी चाहिए तो वो मम्मी का हाथ पकड़ेंगे, पॉइंट करेंगे, किचन में जाएंगे और बोलेंगे हमें ये चाहिए, और माँ बाप ये चीज करने लग जाते हैं आ, समझ नहीं समझते हुए कि ये एक लक्षण है जो कि देखा जा रहा है बच्चे में।
ओके। हम्म।
तो यस, जैसा कि आपने कहा, बच्चों को बहुत, माँ बाप को बहुत जरूरी है कि वो सजग रहे और पहचाने कि अगर हमारे बच्चे के साथ ऐसी कोई तकलीफ तो नहीं हो रही है।
ओके। ओके, तो ये डॉक्टर साहब क्या ये दो तीन चार ही लक्षण होते हैं या बहुत सारे लक्षण भी किसी बच्चे में हो सकते हैं एक साथ?
बहुत सारे लक्षण हो सकते हैं डॉक्टर मुशर्रफ, जैसे कि बहुत सारे माँ बाप हमारे पास आते हैं कि उनको अपने बच्चों के नाखून काटने में, अपने बच्चों के बाल कटवाने में बहुत तकलीफ होती है। मुझे अभी भी ध्यान है, हमारे पास एक बच्ची लाई गई और उसकी मम्मी ने कहा कि मैंने दो महीने से उस बच्ची के बाल नहीं धोए हैं, क्योंकि उस बच्ची के ऊपर जब सर पे पानी डालना शुरू करो तो वो इतना रोती है, सांस रोक लेती है, लेकिन वो एक सेंसरी प्रोसेसिंग इशू था।
हम्म। ओ
और एक और जो लक्षण देखा गया है कि इन बच्चों के साथ सुसु और पॉटी ट्रेनिंग करने में बहुत समय लगता है।
अच्छा।
ठीक है, तो अगर आपका बच्चा आ, कुछ उम्र तक, पांच साल तक, मतलब हम मेडिकली बोलते हैं तीन साल में बच्चा ट्रेन हो जाना चाहिए, तो अगर आपको लग रहा है कि फिर भी आपका बच्चा नहीं हो रहा है तो आ, देखने की जरूरत है कि एक्चुअली प्रॉब्लम कहाँ पर है।
ओके ओके। हम्म। ओके। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आपने कहा कि एक लक्षण होता है कि बच्चे देर से बोलते हैं या बोलते नहीं हैं, तो एक और बीमारी होती है जिसको टंग टाई के नाम से जाना जाता है, तो फिर ये कैसे पता करें कि बच्चे को जो बोलने में देरी हो रही है वो टंग टाई की वजह से है या autism ki bimari की वजह से है?
जी। जी। बिल्कुल।
इसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताएं प्लीज।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सबसे बेसिक डिफरेंस ये है कि जिस बच्चे का टंग टाई होगा वो जब आप उसको नाम से पुकारेंगे तो आपकी तरफ जरूर देखेगा।
हम्म।
ठीक है, जिस बच्चे का बिल्कुल, जिस बच्चे का टंग टाई होगा जब आप उसको पुकारेंगे तो वो आपको आई कांटेक्ट जरूर देगा।
ओके, अच्छा, वो रेस्पॉन्स करेगा।
और ये ही दोनों चीजें अगर कोई बच्चा autism spectrum disorder के किसी भी लक्षण से ग्रसित है तो उसमें ये दोनों चीजें नहीं होंगी।
ओके।
तो टंग टाई में क्या होगा, जब हम वो आ, टंग टाई को कटवा देंगे या उसका इलाज करेंगे तो वो बच्चा बोलने लग जाएगा।
ओके। हम्म।
और ऑटिज्म स्पेक्ट्रम बच्चों के पास भी स्पीच होती है, लेकिन उनकी प्रोसेसिंग सही नहीं होती, प्रोसेसिंग में प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से वो बोल नहीं पाते हैं। तो शब्दों है, आप देखिएगा बहुत सारे ऐसे बच्चे हमारे पास आते हैं जो रिपीटेटिव, जिसको हम इकोलेलिया कहते हैं, बार बार एक शब्द को रिपीट करते हैं, या माँ बाप कहते हैं उन्होंने कोई राइम सीख लिया यूट्यूब पे, वो वो रिपीट कर सकते हैं, वो उसको ढूंढ सकते हैं।
ओके। अच्छा। हाँ।
ठीक है, तो ये समझना बहुत जरूरी है हमारे लिए।
ओके। हम्म हम्म, अच्छा। और अच्छा डॉक्टर साहब, एक सवाल मैंने पूछा था, I think ये एक और ज़रूरी पहलू है कि ये किस उम्र के बच्चों में होता है? क्या छोटे बच्चों में भी ये शुरू हो जाता है या बड़े बच्चों में होता है? मतलब वो कौन सा एज ग्रुप है जिसमें इसको पहचाना जा सकता है और माँ बाप को किस एज ग्रुप से बच्चों के इन लक्षणों को पहचानने के लिए ध्यान देना शुरू करना चाहिए?
आ, बिल्कुल। आ, तो आ, जैसे कि डॉक्टर मुशर्रफ, बहुत सारे बच्चे हमारे पास लाए जाते हैं, जो एज हमारे पास लाए जाने की है वो है दो से तीन साल के बीच में, क्योंकि वो समय है जब हमारा बच्चा स्कूल जाना शुरू करता है और जहां पर जब हमें पता चलता है कि हमारा बच्चा एक्चुअली इंटरेक्ट नहीं कर रहा है, हमारा बच्चा दूसरों बच्चों के साथ घुल मिल नहीं रहा है, या हमारा बच्चा टीचर की इंस्ट्रक्शन को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
लेकिन डेढ़ साल एक ऐसी उम्र है जहां पर माँ बाप पहचान सकते हैं कि उनके बच्चों के साथ ये तकलीफ हो रही है।
हम्म हम्म
तो माँ बाप अगर सजग रहेंगे तो जितनी जल्दी हमारे पास आएंगे, जितनी जल्दी थेरेपी शुरू की जाएंगी, उतनी ही जल्दी बेहतर रिजल्ट्स आएंगे बच्चों के लिए।
हम्म। ओके, यानी कि early diagnosis better results.
Absolutely hundred percent.
Okay, अच्छा डॉक्टर साहब, मैं इससे पहले आ, इस आपसे पूछूं कि भी इसका इलाज क्या है या माँ बाप को क्या करना चाहिए, आ, आजकल एक और भी बच्चों में या माँ बाप में भी एक आदत देखी गई है कि वो छोटे बच्चों को ही मोबाइल हाथ में दे देते हैं, उनका बहुत ज्यादा स्क्रीन टाइम बच्चों का होता है।
बिल्कुल।
तो क्या इससे मोबाइल के स्क्रीन टाइम से और autism के बीच में कोई सीधा सीधा संबंध है या इससे कोई लेना देना नहीं है?
नहीं, इनका बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा डॉक्टर मुशर्रफ। और बहुत सारे माँ बाप आजकल स्पेशली कोविड के बाद डॉक्टर मुशर्रफ, हम ऐसे केसेस, हमने उनको वर्चुअल autism नाम दिया। वर्चुअल autism क्योंकि कोविड के समय में क्या हुआ, सब लोग वर्क फ्रॉम होम के आ, में काम करने लगे, सब लोग घर में थे और बच्चों को ना चाहते हुए भी वो समय नहीं दे पाए, तो समय की बजाय उन्होंने स्क्रीन दे दी। तो इससे क्या हुआ, स्क्रीन से क्या प्रॉब्लम क्या आती है, जब हम माँ बाप कहते हैं कि हमारा बच्चा सिर्फ स्क्रीन देख के खाना खाता है या स्क्रीन देख के ही ये करता है, स्क्रीन आपसे कोई जवाब नहीं मांगती है। जैसे मैं आपसे बात कर रही हूँ, आपने कोई सवाल किया और मैं उसका जवाब दे रही हूँ, लेकिन स्क्रीन में जो चल रहा है हमारा बच्चा सिर्फ उसी के साथ रहता है।
हम्म।
तो उसमें क्या होता है, कम्युनिकेशन की कभी जरूरत ही महसूस नहीं होती। तो इस इसी वजह से यस, स्क्रीन टाइमिंग के बढ़ने की वजह से वर्चुअल autism के केसेस बहुत बढ़ गए हैं।
तो टू वे कम्युनिकेशन नहीं होता है तो इस वजह से।
और इनको हम पिछले एक डेढ़ साल से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, मतलब मैं कह सकती हूँ लगभग पचास प्रतिशत की you know बढ़ोतरी हुई है इन केसेस में।
खैर डॉक्टर हेमा, फिर मैं अगला क्वेश्चन देखिए आपकी तरफ लेके आना चाहता हूं। आप देखिए, ये सारे आपने लक्षण तो बता दिए कि भाई कैसे हम पहचान सकते हैं। अब अगर ये लक्षण किसी माँ बाप को अपने बच्चे में दिखने लगते हैं किसी भी स्टेज पे, तो अब माँ बाप को क्या करना चाहिए ये अगर कोई लक्षण दिखते हैं?
जी।
और साथ ही साथ मैं दूसरा सवाल भी आपसे साथ ही पूछ लेता हूं कि इसका इलाज संभव है क्या, और अगर इलाज संभव है तो उसमें कितना समय लग जाता है?
जी। जी।
ये थोड़ा सा डिटेल में अगर आप हमारे दर्शकों को बताएं डॉक्टर हेमा।
जी जी।
डॉक्टर मुशर्रफ, तो सबसे पहले तो माँ बाप को सजग रहना चाहिए, ठीक है। और दूसरा जो मैं कहूँगी, अगर आपको कोई भी लक्षण अपने बच्चे में दिख रहा है तो प्लीज गूगल मत करिए।
हम्म।
आप सबसे पहला पॉइंट है आपका पीडियाट्रिशियन, आपके बच्चों का डॉक्टर, आप उनके पास जाइए, उनसे अपनी समस्याएं डिस्कस कीजिए और अपने जो कंसर्न है, जो आपको जो जो चीजें चिंतित कर रही हैं वो उनको बताइए, ठीक है। और जो आपने दूसरा क्वेश्चन मुझसे पूछा डॉक्टर मुशर्रफ कि क्या इसका इलाज संभव है, यस, हंड्रेड परसेंट इसका इलाज संभव है। आ, ये एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच है ट्रीटमेंट की, जहां पर वेरियस थेरेपीज दी जाती हैं बच्चों को, जिससे कि वो आगे जिंदगी में इंडिपेंडेंट बन सके। तो जैसे अगर मैं बात करूं सेंसरी इंटीग्रेशन की, तो वो एक ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होने के नाते हम डिलीवर करते हैं बच्चों को, ठीक है, जो कि आ, उनकी जितनी भी सेंसरी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको डील करने में हेल्प करते हैं।
ओके। हम्म। ओके। हम्म।
आ, एक स्पेशल एजुकेटर जो कि हेल्प करता है बच्चे को उसके पढ़ाई करने में, एक स्पीच थेरेपिस्ट जो कि हेल्प करता है कि हाँ हमारा बच्चा जब आ, हम अटेंशन कंसंट्रेशन ले आते हैं तो हमारा बच्चा कैसे शब्दों को एक सेंटेंस में पिरो सकता है स्पीच थेरेपिस्ट की मदद से, और साइकोलॉजिस्ट वर्क करते हैं उसके बिहेवियर पे। सो पीडियाट्रिशियन या फिर डेवलपमेंटल पीडियाट्रिशियन के साथ मिलकर सब लोग एक टीम की तरह काम करते हैं और जो कि ऑटिस्टिक बच्चों या ऑटिस्टिक स्पेक्ट्रम बच्चों के साथ बहुत अच्छे रिजल्ट्स लाए जा सकते हैं।
अगर कोई डॉक्टर साहब आपको अप्रोच करना चाहे, आपसे मिलना चाहे, आपसे कंसल्टेशन करना चाहे ऑनलाइन या कहीं आपका अगर क्लिनिक है तो कैसे आपको अप्रोच किया जा सकता है? क्या कोई आपका कॉन्टैक्ट नंबर है या अपॉइंटमेंट के लिए कोई नंबर है, ईमेल एड्रेस है जिस पे दर्शक आपको कांटेक्ट कर सकते हैं और ये जो आपने जानकारी दी है इसके आधार पे अपने बच्चों का प्रॉपर इलाज करा सकते हैं?
बिल्कुल। सो डॉक्टर मुशर्रफ, जो भी दर्शक हमें सुन रहे हैं, uh, मेरा इंस्टाग्राम पेज है win for minds forever, उसको फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर हम तरह तरह की जानकारी हमेशा पेरेंट्स के लिए और सब लोगों के लिए लाते रहते हैं।
हम्म।
और फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी आपके साथ शेयर की गई है, जो आप कमेंट्स में डाल सकते हैं और पेरेंट्स चाहें वहाँ से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
ऑलराइट। हम्म। हम्म।
और कोविड ने ये तो हमें बता दिया कि दुनिया बहुत ही छोटी है और आप विश्व के किसी भी कोने से हम ऑनलाइन एक दूसरे को you know consult कर सकते हैं और हम जिस तरह से भी आपके बच्चे के बारे में या आपके किसी भी परिजन के लिए हेल्प कर सकेंगे वैसे हम हेल्प कर देंगे। और मैं चाहूंगी कि इस video से हम लोगों तक पहुंच सकें। और एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूंगी, यहाँ पर जो बहुत सारे माँ बाप हमारे पास आकर कहते हैं कि क्योंकि आ, लेट क्यों आए हमारे पास, क्योंकि मैडम मैंने लेट बोला था, मेरे मम्मी पापा ने कहा तुम भी लेट बोले थे तो हमारा बच्चा भी लेट बोलेगा। तो मैं चाहती हूँ कि उस समय वो मेडिकल फैसिलिटीज नहीं थी, टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं थी, लेकिन अगर आज आपके बच्चे के साथ कुछ भी ऐसा है तो आप आप लोग सक्षम हैं, आप लोग पढ़े लिखे हैं, तो प्लीज स्टेप लीजिए, क्योंकि जैसा कि आपने कहा doctor Musharraf, early intervention is the key.
ओके।
जितनी जल्दी हम उसके लिए काम करेंगे उतना बेहतर रहेगा।
ओके डॉक्टर साहब, thank you so much इतनी वैल्यूएबल जानकारी देने के लिए। ऐसी एक्सपर्ट ओपिनियन और राय हमें कभी कभी मिलती है। मैं भी इस जानकारी को लेके मतलब मैं कहूंगा धन्य हो गया हूं कि ये इतना सटीक और इतनी डिटेल में आपने बताया। बहुत सारे दर्शक मुझसे सवाल भी करते हैं बहुत सारे वीडियोस पे, एक आध वीडियोस मैंने बहुत ब्रीफ पहले बनाए थे autism को लेके।
जी।
आज मुझे लगा कि सच में ये जो जानकारी मिली है ये बहुत काम आने वाली है दर्शकों को। तो मैं आपका फिर से एक बार धन्यवाद करता हूं कि आपने समय दिया और आगे उम्मीद करता हूं कि आपसे हमें और भी दूसरे टॉपिक्स पे इस तरह की जानकारी मिलती रहेगी। तो दर्शकों thank you, धन्यवाद। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो that इस तरह के हेल्थ इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहे।